नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है HDV News पर। दिल्ली से एक बड़ी खबर सामने आ रही है। जी हां, तिहाड़ से Manish Sisodia ने चिट्ठी लिखी है और चिट्ठी लिखकर कहा है कि प्रधानमंत्री narendra modi कम पढ़े लिखे हैं, लोग जो है पढ़ा लिखा मैनेजर ढूंढते हैं, क्या देश के सबसे बड़े मैनेजर को शिक्षित नहीं होना चाहिए? यह सवाल उठाया है Manish Sisodia ने तिहाड़ जेल से, जो अभी शराब नीति मामले में बंद है। दरअसल दिल्ली शराब नीति केस में आरोपी पूर्व डिप्टी सीएम Manish Sisodia ने तिहाड़ जेल से देश के नाम एक चिट्ठी लिखी है। इसमें Manish Sisodia ने प्रधानमंत्री narendra modi की शिक्षा पर सवाल उठाया है और उन्होंने लिखा कि मोदी गर्व से कहते हैं कि गांव के स्कूल से जो है उनकी शिक्षा हुई है और ये उनका कहने का मतलब था कि गांव के स्कूल तक जो है उनकी शिक्षा हुई है, एक कंपनी में मैनेजर जो है उसके लिए भी लोग पढ़ा लिखा आदमी ढूंढते हैं, क्या देश के सबसे बड़े मैनेजर को पढ़ा लिखा नहीं होना चाहिए? ये सवाल उठाया गया। ये सवाल कौन उठा रहा है? Manish Sisodia उठा रहे हैं, जिनकी खुद शिक्षा को लेकर के कितना बड़ा संशय है कि बारहवीं तक ही पढ़ाई हुई है, उसके बाद एक डिप्लोमा किया उन्होंने जर्नलिज्म में, खुद बारहवीं तक ही पढ़े हैं, उसके बाद एक जर्नलिज्म में डिप्लोमा किया है और यहां पर देश के प्रधानमंत्री की शिक्षा पर सवाल उठा रहे हैं। और कुछ दिन पहले ही Arvind kejriwal, इनके मुखिया, पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना लगा है उनको गुजरात कोर्ट की तरफ से, उसके बावजूद यहां पर जो है ये रास नहीं आ रहे हैं। आम आदमी पार्टी सवाल पूछे जा रहे हैं शराब नीति को लेकर के, जासूसी कांड को लेकर के, उस पर कुछ नहीं बोलेंगे, उस पर जांच एजेंसियों का साथ भी नहीं दिया जा रहा, जवाब भी नहीं दिया जा रहे हैं, बहुत लंबे प्रश्न पूछे जा रहे हैं। दरअसल Manish Sisodia की बात की जाए तो सीबीआई और ED की तरफ से उनको आरोपी बनाया गया है। अभी तिहाड़ जेल में बंद है, राउज एवेन्यू कोर्ट और दिल्ली हाई कोर्ट में जमानत के लिए अपील भी कर चुके हैं। मनी लॉन्ड्रिंग केस में जमानत पर अब जो है बारह अप्रैल को सुनवाई होने वाली है Manish Sisodia केस में, और कोर्ट ने उनकी जो जुडिशियल कस्टडी है उसको सत्रह अप्रैल तक जो है बढ़ा दिया है। लेकिन बात यहां पर यही आती है कि Arvind kejriwal भी उस चिट्ठी को डाल रहे हैं। अपने Twitter अकाउंट से Arvind kejriwal ने उस चिट्ठी को डालते हुए कैप्शन जो लिखा है वो भी आपको बताते हैं। Arvind kejriwal लिखते हैं कि Manish Sisodia ने जेल से देश के नाम चिट्ठी लिखी, प्रधानमंत्री का कम पढ़ा लिखा होना देश के लिए बेहद खतरनाक। बार बार वही स्क्रिप्ट। आगे कह रहे हैं कि मोदी जी विज्ञान की बातें नहीं समझते, मोदी जी शिक्षा का महत्व नहीं समझते, पिछले कुछ वर्षों में साठ हजार स्कूल बंद करवा दिए गए, भारत की तरक्की के लिए जो है कम पढ़ा लिखा होना, कम पढ़ा लिखा पीएम होना जो है वो जरूरी क्यों? ये सवाल उठा रहे हैं यहां पर। और पुराने क्लिप जो है वो वायरल हो रहे हैं Arvind kejriwal के, उन्हीं के Twitter अकाउंट पर। लोग कह रहे हैं जब Arvind kejriwal कहते थे कि अन्ना हजारे कम पढ़े लिखे हैं तो क्या हो गया, फॉर्मल एजुकेशन से कुछ नहीं होता तो क्या हो गया, उनकी फॉर्मल एजुकेशन इतनी नहीं है लेकिन वो एक अच्छे इंसान है, वो जानते हैं कैसे चीजें चलाई जाती हैं।
लोग यहाँ पर सवाल उठा रहे हैं शराब नीति को लेकर के, उसमें आपकी इन्वॉल्वमेंट को लेकर के, उसमें मनीष सिसोदिया क्या कहते हैं कि आठ आठ घंटे तक पूछताछ होगी, इतनी लंबी पूछताछ नहीं होनी चाहिए मेरे साथ। सत्येंद्र जैन तो कहते हैं मेरी तो याददाश्त ही चली गई, मैं भूल गया सब कुछ, मनी लॉन्ड्रिंग का जो केस चल रहा। और अब यहाँ पर शराब घोटाले में कुछ नहीं कहेंगे, जासूसी कांड में कुछ नहीं कहेंगे, चिट्ठी लिख दी, देश के नाम चिट्ठी लिख रहे हैं, आरोपी हैं यहाँ पर शराब घोटाले में। चिट्ठी में क्या क्या लिखा है कुछ अंश हम आपको बताते हैं। चिट्ठी में लिखा है कि आज हम 21वीं सदी में रह रहे हैं, जो मनीष सिसोदिया ने लिखा। आगे कहा है कि दुनिया भर में टेक्नोलॉजी में जो है हर रोज नई तरक्की हो रही है, सारी दुनिया आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई की बात कर रही है। वहीं आगे बीच के कुछ अंश आपको बताते हैं, उसमें बीच के अंश में लिखा जाता है मनीष सिसोदिया की तरफ से कि दूसरे देशों के राष्ट्रीय अध्यक्ष जब प्रधानमंत्री जी से गले मिलते हैं तो एक एक झप्पी की बारी कीमत लेकर चले जाते हैं, बदले में ना जाने कितने कागजों पर साइन करवा लेते हैं, क्योंकि प्रधानमंत्री तो समझ नहीं पाते। मनीष सिसोदिया कह रहे प्रधानमंत्री तो समझ नहीं पाते क्योंकि वो कम पढ़े लिखे हैं। कल ही यूएन स्टैटिस्टिकल कमीशन की अगर बात किए, तिरपन में से छियालीस वोट मिले हैं भारत को। और ये क्या कहा जा रहा है कि एक झप्पी लगाते हैं और बाकी राष्ट्राध्यक्ष जो है वो साइन करवा लेते हैं, उन पर भी आरोप लगा रहे हैं मनीष सिसोदिया, उनको भी नहीं छोड़ रहे, और खुद तो आरोपी हैं ही। आगे वो लिखते हैं कि हाल ही के वर्षों में देश में साठ हजार सरकारी स्कूल जो है बंद कर दिए गए हैं। क्यों? एक तरफ देश की आबादी बढ़ रही है तो सरकारी स्कूलों की संख्या बढ़नी चाहिए थी, ये सवाल उठा रहे हैं। और आगे कह रहे हैं अगर सरकारी स्कूलों का स्तर अच्छा कर दिया जाता है तो लोग जो है अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूलों से निकालकर सरकारी स्कूलों में भेजना शुरू कर देंगे, जैसा कि अब दिल्ली में हो रहा है। मनीष सिसोदिया कह रहे हैं खुद का बच्चा बाहर पढ़ रहा है और ये कह रहे हैं कि दिल्ली में होने लगा। दिल्ली में हमने आपको पहले भी डेटा निकाल करके बताया है, पिछले दस सालों की तुलना में प्राइवेट स्कूल में एनरोलमेंट ज्यादा हुआ है। केवल जो है बिना आंकड़े पेश किए, बिना आंकड़े पेश किए आम आदमी पार्टी लगातार कहती है हमने शिक्षा में ऐसी क्रांति ला दी, पूरी दुनिया दिल्ली की शिक्षा की बात कर रहा है और खुद का बेटा बाहर पढ़ रहा है। यह है दिल्ली की शिक्षा क्रांति। अभी शराब घोटाले को लेकर के आपको जवाब देने होंगे। कौन सी कैबिनेट मीटिंग में आप अपने आप को इतना पढ़ा लिखा मानते हैं, खुद बारहवीं पास और उसके बाद जो है डिप्लोमा किया जर्नलिज्म में, खुद यहाँ पर साइनों की बात करें, अरविंद kejriwal कितने साइन करते हैं। आगे कह रहे हैं कि आज देश का युवा जो एस्पिरेशनल है, वह कुछ करना चाहता है, वो अवसर की तलाश में है, वो दुनिया जीतना चाहता है, साइंस और टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में वो कमाल करना चाहता है। और आगे लिख रहे हैं कि क्या एक कम पढ़ा लिखा प्रधानमंत्री आज के युवा के सपनों को पूरा करने की क्षमता रखता है? कम पढ़ा लिखा प्रधानमंत्री कहा जा रहा है ना। कुछ दिन पहले Arvind kejriwal, जिनको आप सबसे पढ़ा लिखा मानते हैं, आम आदमी पार्टी सबसे पढ़ा लिखा मानती है, वो क्या कह रहे थे विधानसभा में? कौन एलजी, कहां का एलजी, सर पे ला के रख दिया एलजी को। भाषा कभी सुनी है अरविंद kejriwal की जो अपने आप को सबसे पढ़ा लिखा मानते हैं? विधानसभा के अंदर कैसी भाषा का उपयोग किया जाता है अरविंद kejriwal की तरफ से? आज शिक्षा पर सवाल उठा रहे हैं। आगे वो कहते हैं कि जिस देश के प्रधानमंत्री को कम पढ़ा लिखा होने पर गर्व हो, उस देश में एक आम आदमी के बच्चे के लिए अच्छी शिक्षा का इंतजाम कभी नहीं किया जाएगा।
और आगे कह रहे हैं कि हाल के वर्षों में साठ हजार सरकारी स्कूलों को बंद किया गया और उसका बंद किया जाना इसका जीता जागता प्रमाण है। ऐसे में मेरा भारत तरक्की कैसे करेगा? बिल्कुल, कैसे तरक्की करेगा भारत? शराब घोटाला होगा, जासूसी कांड होगा, पॉलिटिकल स्नूपिंग करवाई जाएगी, मीडिया कर्मियों की जो है जासूसी करवाई जाएगी, आम आदमी पार्टी की तरफ से सरकार बनते ही एक करोड़ रुपया उसमें सीक्रेट फंड डाला जाएगा। तो कैसे देश तरक्की करेगा? देश की राजधानी दिल्ली में यह सब हो रहा है, उस पर एक भी कमेंट, एक भी कमेंट किसी आम आदमी पार्टी के नेता का सामने नहीं आ रहा है। अब सीबीआई की जांच उसमें चल रही है, धीरे धीरे खुलासा होगा, जैसे शराब घोटाले में खुलासा हो रहा है, एक और चार्जशीट दायर हुई है और भी नेताओं का नाम इसमें खुलकर के सामने आया है। उसमें बिल्कुल भी साथ नहीं दिया जा रहा जांच एजेंसियों का। उस समय सत्येंद्र जैन की याददाश्त जो है गायब हो जाती है, भूल जाते हैं वो सब कुछ। आज यहां पर बड़ी बड़ी बातें कर रहे हैं। आगे कहते हैं कि आप अपनी छोटी सी कंपनी के लिए एक मैनेजर रखने के लिए भी एक पढ़े लिखे व्यक्ति को ढूंढते हैं। क्या देश के सबसे बड़े मैनेजर को पढ़ा लिखा नहीं होना चाहिए? अब यहां पर आप ये पूरा पॉलिटिकल सिनेरियो समझिए, क्योंकि शराब घोटाले में जैसे जैसे पुख्ता सबूत सामने आ रहे हैं, सीबीआई को दो हफ्ते का नोटिस दिया गया है, बीस अप्रैल को सुनवाई होनी है। सीबीआई उस, उसमें जवाब देगी पूरा, क्या क्या चीजें खुल करके सामने आई हैं, क्यों मोबाइल फोन डिस्ट्रॉय किए गए, क्यों अलग अलग सिमें इस्तेमाल की गई, अगर आप पाक साफ हैं तो क्यों यहां पर जो है इतनी बड़ी गड़बड़ी हुई, बिना कैबिनेट नोट के कैसे सब चीजें पास हो गई। बाकियों को सलाह दे रहे हैं पढ़ा लिखा होने की, खुद क्या क्या किया यहां पर Arvind kejriwal और manish sisodia ने। इतने पढ़े लिखे मुख्यमंत्री हैं कि एक भी विभाग नहीं रखा अपने पास। दूसरों को कह रहे हैं कि साइन करवा करके बाकी देशों के राष्ट्राध्यक्ष जो है वो यहां पर, क्योंकि हमारे पीएम कुछ समझ ही नहीं पाते हैं। पूरी दुनिया आज भारत का जो लोहा है उसको मान रही है, डंके की चोट पर भारत जो है वो पूरी दुनिया में आगे बढ़ रहा है। उसमें तो कम से कम राजनीति मत कीजिए। जितना कोसना है आप अपने बाकी विपक्षी दलों को कोस सकते हैं, लेकिन इसमें बाकी राष्ट्र के देश राष्ट्र जो हैं उनके अध्यक्षों को भी बीच में घसीटा जा रहा है आम आदमी पार्टी की तरफ से। और क्या कहा जा रहा है कि वो राष्ट्रीय अध्यक्ष आते हैं, एक एक झप्पी लगाते हैं प्रधानमंत्री को और साइन करवा के चले जाते हैं। लेकिन यहां पर पूरी दुनिया देख रही है। कल ही जो चुनाव हुआ, वो जिस चीन की आपके दोस्त, क्योंकि Congress के साथ आजकल पूरा उठना बैठना है आम आदमी पार्टी का, उस चीन की बार बार जो congress party बात करती है, चीन इतना आगे बढ़ गया, चीन इतना अच्छा है, चीन इतना रोजगार दे रहा है, चीन इतनी तरक्की कर रहा है, Rahul gandhi बोलते रहते हैं ना बार बार। क्या हुआ स्टैटिस्टिकल कमीशन के चुनाव में? कितने वोट मिले चीन को तिरपन में से? उन्नीस वोट। भारत को कितने मिले? छियालीस वोट, फोर्टी सिक्स। चीन को उन्नीस। दूसरे नंबर पर जो साउथ कोरिया रहा, कितने वोट मिले? तेईस वोट। भारत के आधे वोट मिले।
यहां से आपको समझना होगा कि बाकी देशों के जो राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं वो झप्पी लगा करके क्या साइन करवा लेते हैं या फिर भारत सच में आगे बढ़ रहा है। पांचवीं अर्थव्यवस्था बन गया भारत, लगातार उस पर टिका हुआ है, लेकिन वो नहीं दिखेगा। हाल ही में जो टाटा एयर की डील हुई, टाटा ने जो डील की एयर india ने, कितने लोगों को रोजगार ना ही सिर्फ भारत देश में, अमेरिका में, यूरोप में भारत ने प्रदान किया। एटलीस्ट फॉरेन पॉलिसीज पर तो एकजुट होकर रहिए। मतभेद हो सकते हैं पार्टियों के अपने आपस में, एक दूसरे से बिल्कुल आप आरोप प्रत्यारोप की राजनीति कर सकते हैं, यही डेमोक्रेसी है, यही लोकतंत्र है। लेकिन बाकी देशों के सामने तो कम से कम भारत का मजाक मत बनाइए। लगातार शिक्षा पर सवाल उठा रहे हैं, खुद यहां पर मनीष सिसोदिया की शिक्षा पर सवाल उठ रहे हैं। अभी गुजरात कोर्ट की तरफ से पच्चीस हजार रुपए का जुर्माना लगा है Arvind kejriwal को, उसके बावजूद रास नहीं आ रहे। जासूसी कांड पर चुप्पी, शराब घोटाले पर चुप्पी। ये कहीं ना कहीं भ्रमित करने का प्रयास जो है वो किया जा रहा है। बहरहाल अब ये जो चिट्ठी लिख रहे हैं मनीष सिसोदिया जेल से, तिहाड़ जेल में बंद हैं, इसको लेकर आपका क्या कहना है? शिक्षा की बात कर रहे हैं कि बच्चे जो है वो सरकारी स्कूल से यहां ना जाएं वहां ना जाएं, और खुद का बच्चा बाहर विदेश में पढ़ रहा है। बहरहाल अब ये जो चिट्ठी लिखी गई है, फिर से सवाल उठाए गए हैं, देशवासियों के नाम चिट्ठी लिखी है। आप सभी देशवासी बताएं आप क्या क्या कहना है। मनीष सिसोदिया जवाब देने हैं उनको जांच एजेंसियों के, उसमें जवाब नहीं दिए जा रहे हैं, उसमें चुप्पी साधे हुए हैं, उसमें कॉपरेट नहीं कर रहे हैं। लेकिन यहां चिट्ठी लिखने का जेल से समय मिल गया कि प्रधानमंत्री कम पढ़े लिखे हैं, देश जो है वो डूबता जा रहा है, पीएम को समझ नहीं है, कोई भी साइन करवा लेता है। ये लिख रहे हैं मनीष सिसोदिया। अब इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया, आपकी क्या राय है, आप जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।